एवरीवन, केमोन आचो। तो क्यों allu arjun को स्टाइलिश स्टार बोला जाता है? क्योंकि वो बंदा हर फिल्म में एक नए कैरेक्टर, एक नए लुक में नजर आता है और उसका नया खतरनाक लुक pushpa 2 के poster में देखा जा सकता है। और इसकी teaser या ट्रेलर समझ नहीं आ रहा बोलूं क्या, उस पे आने से पहले इसके poster पे बातें करते हैं। तो यार pushpa 2 का poster allu arjun के इंस्टाग्राम हैंडल पे शेयर किया गया, जहां देखते ही देखते कमेंट्स और लाइक्स की बाढ़ आ गई। और उनके खतरनाक लुक को देखकर दिशा पटानी, हुमा कुरैशी, राशि खन्ना तक खुद को कमेंट करने से रोक नहीं पाई। यहाँ तक कि allu arjun के self confessed fan David Warner ने कमेंट किया कि I can't wait. Poster में वेजल वाले allu arjun को साड़ी पहने देखा जा सकता है और उनका चेहरा नीले और लाल रंग से रंगा हुआ है, जिसे देखकर पता नहीं क्यों मुझे कंचना और रोबोट के ये वाले सीन की याद आई। इसके अलावा पोस्ट में कैप्शन दिया गया Pushpa 2 the rule begins. यार अब समझ में आया कि क्यों allu arjun ने एसआरके की जवान में कैमियो रोल ठुकरा दिया था, क्योंकि वो जानते थे कि जब भी pushpa 2 की बिगिनिंग होगी उसके सामने कोई जवान फवान का कैमियो नहीं चलने वाला। Pushpa पुष्पराज रूल करेगा साला। और अब आते हैं इसके teaser या ट्रेलर पे, तो समझ नहीं आ रहा इसको बोलूं क्या, क्योंकि कहीं लिखा ही नहीं है कि ये teaser है या ट्रेलर। allu arjun के बर्थडे पर Pushpa के मेकर्स ने हमें चूतिया बनाया, क्योंकि ये प्रोमो वीडियो है, यानी प्रमोशनल वीडियो, विक्रम और लियो के प्रोमो जैसा। और हाँ, teaser या ट्रेलर का तो पता नहीं, लेकिन प्रोमो ने बवाल और सवाल दोनों खड़ा कर दिया है कि Pushpa कहाँ है। तो प्रोमो की स्टार्टिंग 2004 में त्रिपुरा से होती है, जहां बैकग्राउंड में चल रही न्यूज में बताया जाता है कि गोलियों से घायल Pushpa तिरुपति जेल से फरार हो गया है। अब Pushpa जेल क्यों गया, तो हो सकता है कि Pushpa दी राइस की एंडिंग में Pushpa ने एसपी भंवर सिंह के साथ जो खून भरा ब्रांड गेम खेला और उसे नंगा घर भेजा, इसीलिए उसे जेल में डाल दिया गया हो, या फिर pushpa 2 में Pushpa ने इंटरवल से पहले तक बहुत कस के रूल कर दिया। और जिस तरह से स्पेशल टीम बना के जंगलों में Pushpa को ढूंढा जा रहा है, उसके देश से बाहर भागने और जापान, मलेशिया और चाइना में छिपे होने की न्यूज के साथ प्रोमो हमें और क्यूरियस करता है कि आखिर Pushpa है कहाँ। और न्यूज में ये भी बताया जा रहा है कि Pushpa को मारने की साजिश रची जा रही है। इस साजिश में भंवर सिंह, मंगलम श्रीनू और उसकी पत्नी का तगड़ा हाथ होगा। और पूरे 3 मिनट 15 सेकंड के प्रोमो में Pushpa भाव की जो इमेज लोकल लोगों में दिखाई गई है वो कमाल है। लोग उसके लिए सड़कों पर उतर कर दंगे कर रहे हैं, क्योंकि लोग जानते हैं कि Pushpa ने पैसे जैसे भी कमाए हों, उसने भूखों को खाना खिलाया है, बीमारों का इलाज कराया है, उसने सबकी मदद की है। और जब टीवी पर न्यूज आती है कि जंगलों में शेरों को मॉनिटर करने वाले सर्विलेंस कैमरा में अपने Pushpa भाऊ अपने आइकॉनिक झुकेगा नहीं वाले स्टाइल में नजर आए हैं, तो पब्लिक में हल्ला मच जाता है कि उनका और हमारा हीरो जिंदा है। और जो डायलॉग उस सीन में बैकग्राउंड में चल रहा था उसे सुनकर मेरी कछिया गीली हो गई।
अगर जंगल में कोई जानवर दो कदम पीछे ले तो समझो शेर आया है, लेकिन जब शेर ही दो कदम पीछे ले तो समझो Pushpa आया है।
और प्रोमो की एंडिंग अपने Pushpa के रूल के साथ होती है। तो ओवरऑल प्रोमो में ज़्यादा कुछ था नहीं, लेकिन इसने अपना काम किया, इसने हमें दिलचस्पी दी। और यार ये तो प्रोमो था, ट्रेलर आना अभी बाकी है, उस पे छुट्टे सांड की तरह बातें करेंगे। और वीडियो में कहीं भी मजा आए तो कमेंट करके ज़रूर बताना। जाते जाते बस इतना ही, सब्सक्राइब दी चैनल।